Hello student, welcome to Ashish classes PCM PCB. बच्चों, आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे Class-12th Board Exam 2025 की तैयारी, यानी आने वाले Board Exam 2025 में Class-12th में आपको किस प्रकार से तैयारी करना है कि आपके 95 प्लस स्कोर आए। तो देखिए, 95 स्कोर लाने के लिए आपको क्या करना है, स्टार्टिंग से आपको तैयारी करना है। स्टार्टिंग का मतलब शुरुआत से आपको तैयारी करना होगा। जब से आप Class-12th का सिलेबस पढ़ना चालू करेंगे तब से लेकर के लास्ट टाइम तक आपको बहुत मेहनत करना है, बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर करेंगे आप, तब जा कर के आप 95 स्कोर करेंगे। और उन सभी चीज़ों के लिए कुछ टिप्स लेके आया हूँ, क्या-क्या तरीके हैं, हर एक चीज़ को इस लेक्चर में बताऊंगा। तो इस लेक्चर को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को जितना हो सके लाइक और शेयर करिएगा। ठीक है, इलेवेंथ में आपने कुछ नहीं पढ़ा कोई बात नहीं, लेकिन ट्वेल्थ में आपको जो टिप्स मैं आज के लेक्चर में बताने जा रहा हूँ उन टिप्स को फॉलो करना है। उन टिप्स को आप अगर फॉलो करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपके नाइन्टी फाइव परसेंट मार्क्स आएंगे Class-12th Board Exam 2025 में। तो 25 की स्ट्रेटजी बात करेंगे कि स्ट्रेटजी है क्या पूरी। तो बच्चों बात करेंगे हम Class-12th Board Exam 2025 की तैयारी, टारगेट 95%। ठीक है, हमें टारगेट रखना है 95% कैसे स्कोर लाएं। आप 95 प्लस भी लाएंगे। ठीक है, तो देखो ये हर टाइप के बच्चे के लिए है जो कमज़ोर है, जिसने इलेवेंथ नहीं पढ़ा है ना, और या किन्हीं कारणों में इलेवेंथ में अच्छे से प्रिपरेशन नहीं हो पाई, तो ये सभी बच्चों के लिए बहुत ही अच्छे टिप्स हैं। आपको अगर टारगेट आपने अभी से अपना टारगेट बना लिया कि 95% ही मार्क्स लाने तो 100% आपके आएंगे, इसमें कोई शक नहीं। बस कुछ पॉइंट, कुछ मेहनत आपको करनी पड़ेगी और वो जो मेहनत होगी वो आपकी कंटिन्यूअस होगी, लगातार होगी, बिना किसी गैप के। अगर आप इतना कर लेंगे तो बहुत ही अच्छे मार्क्स आएंगे। तो चलिए जानते हैं हमारे कुछ इंपॉर्टेंट 5 टिप्स क्या हैं। सबसे पहले टाइम टेबल की बात कर लेते हैं बच्चों। सबसे पहले जैसे आपका Class-12th स्टार्ट होने वाला है, आप क्या करेंगे कि 95% लाने के लिए आप सबसे पहले क्या करेंगे, एक टाइम टेबल बनाएंगे। टाइम टेबल के अकॉर्डिंग पूरा काम करेंगे। कब तक? जब तक आपके Board Exam नहीं हो जाते हैं। देखिए टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है आपके एग्जाम्स में अच्छा स्कोर करने के लिए। अगर आप टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाते हैं तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको क्या करना है कि अपना टाइम टेबल एक बना लेना है, पूरा तरीके से पूरे दिन का टाइम टेबल, पूरा एक शेड्यूल प्रिपेयर कर लेना है Board Exam के अकॉर्डिंग। ठीक, उसके बाद prepare notes of your subject well and NCERT book. देखो बच्चों, सबसे पहले क्या करना है कि देखो आप जब पढ़ते जाएंगे, जो भी आप स्कूल में पढ़ेंगे या किसी कोचिंग में पढ़ेंगे, जहां से भी आप, अ, पढ़ रहे हैं, आपको क्या करना है कि अपने नोट्स खुद लिखने हैं। ठीक है, खुद लिखने का मतलब है अपने हाथों से लिख करके अपने नोट्स प्रिपेयर करना है। ठीक है, देखो आपके नोट्स ही होंगे जो आपको आपकी ऊंचाइयों तक ले जाने में आपकी सहायता करेंगे। तो अपने नोट्स सेल्फ बनाने हैं। ठीक है, अब सेल्फ बनाने का मतलब ये नहीं कि अपने अपने द्वारा बना लिए, मतलब जो भी आपको टीचर्स पढ़ाएंगे वो नोट्स आपको अपने हैंड राइटिंग में नोट करना और उन नोट्स को बना करके रख लेना है और बहुत ही अच्छे तरीके से अपने नोट्स। उसके बाद में बात बच्चों करेंगे कि एनसीईआरटी बुक, एनसीईआरटी बुक तो आपको बिल्कुल छोड़ना नहीं है, है ना। आपको एनसीईआरटी की हर एक एक्सरसाइज बिल्कुल रट डालनी है, एनसीईआरटी बुक का आपको रिवीजन करना है ढेर सारा, ठीक है। उसके बाद में हम बात करेंगे बच्चों, यहाँ पर थर्ड नंबर की बात करते हैं, क्लियर ऑल कॉन्सेप्ट। देखो बच्चों, जब आप 95% का टारगेट रखते हैं तो आपको कॉन्सेप्ट भी आपको क्लियर करने होंगे, मतलब हर सब्जेक्ट में हर एक टॉपिक का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए। जब तक आपको क्लियर नहीं होता है तब तक आप अपने टीचर से पूछते रहिएगा जब तक आपका कोई भी कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं। तो देखो कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। तो सभी सब्जेक्ट में आपको क्या करना है कि आपको अपने सब्जेक्ट में कॉन्सेप्ट क्लियर करते जाना है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, कंसिस्टेंट स्टडी रूटीन, ठीक है। अब देखो अपना स्टडी रूटीन बना लेना है। अब ऐसा नहीं कि आप 2 घंटे पढ़े, कल 3 घंटे पढ़े, अगले दिन हमने बिल्कुल नहीं पढ़ा। यानी एक रूटीन आपको बना लेना है कि हमें रेगुलर 5 से 6 घंटे पढ़ाई सेल्फ स्टडी करना है। देखो स्कूल कोचिंग की बात अलग हो गई है ना, ये नहीं कि आपने कहीं यूट्यूब से एक लेक्चर पढ़ लिया है ना, या फिर आपने कहीं स्कूल में पढ़ा है या फिर कोचिंग में पढ़ के आए उसके बाद आप स्टडी नहीं कर रहे। देखो 7 से 7.5 घंटे, 6-7 घंटे आपको रेगुलर कंटिन्यू स्टडी करनी पड़ेगी, ठीक है। तो इस पॉइंट में आपको, अ, कंसिस्टेंट स्टडी रूटीन, रूटीन तो आपको बनाना पड़ेगा रेगुलर का, कि आपको रेगुलर किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। तो रूटीन बहुत ज़रूरी है बच्चों। रिवीजन, ठीक है, रिवीजन एंड सेल्फ असेसमेंट, ठीक है। देखो बच्चों रिवीजन बहुत ज़रूरी है। आप चैप्टर्स को पढ़ते जाइए, जैसे जैसे आपके चैप्टर कंप्लीट होते जाएंगे सारे सब्जेक्ट में सभी चैप्टर्स का आप पीछे से रिवीजन भी करते जाएंगे, ठीक है। रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे तो आगे आगे पढ़ते चले जाएंगे, पीछे पीछे भूलते चले जाएंगे। तो सभी चैप्टर का आपको क्या करना है, बहुत ही अच्छे तरीके से रिवीजन करना है। और सेल्फ असिस्टेंट मतलब करिए, एक प्रकार से आप क्या करिए, जितना आपका सिलेबस होता जाए उसका टेस्ट भी लेते रहिए, अपने आप अपना टेस्ट लेते रहिए, ठीक है। और जो जो आपको प्रॉब्लम चैप्टर वाइज है ना, टॉपिक वाइज जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं छोटी बड़ी, उनको आपको क्या करना है, उनको सॉल्व करते जाना है। तो सेल्फ असिस्टेंट आपका बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सेल्फ असेसमेंट आपको बहुत ज़रूरी है, मतलब आप समय समय पर अपना टेस्ट खुद लेते रहिएगा, कहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो रही, किस चीज़ में प्रॉब्लम है, कैसे लिख नहीं पा रहे हो, क्वेश्चन का आंसर नहीं समझ पा रहे हो, क्वेश्चन का तरीका नहीं समझ पा रहे हो, हर एक चीज़ को आपको समय समय पर अपने अंदर समझ लेना है, ठीक है। अगली बात, आपको सिलेबस पता होना चाहिए, सिलेबस पता होना चाहिए। सिलेबस के साथ साथ क्या होना चाहिए आपको बच्चों, सारे सब्जेक्ट का सिलेबस आपको अच्छे से पता होना चाहिए। और उसके बाद एक चीज़ और, हर चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं। देखिए किसी भी अगर सब्जेक्ट की अगर हम बात कर लेते हैं तो हर चैप्टर में क्या होता है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं। तो आपको क्या करना है कि चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बुक में हाईलाइट कर लेना है, ठीक है, वो तो आप हाईलाइट कर लेंगे। और अपने सेल्फ नोट आपको बहुत ही मतलब 100% प्रिपेयर करना है। किसी भी बाजार मार्केट से किसी भी प्रकार के नोट्स आपको नहीं लेना, जो आपका स्कूल में पढ़ाया जाए बस आप वही नोट्स बना लीजिए, या आप कहीं कोचिंग करते हैं या कहीं से भी आप जहाँ से भी आप पढ़ते हैं वहाँ से आपके जो नोट्स हैं वो सेल्फ बने होने चाहिए। देखो लास्ट टाइम आपका जो सेल्फ नोट होंगे वो आपका बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे, ठीक है। सिलेबस की जानकारी आपको होना चाहिए और सारी चीज़ें देखिए सिलेबस हो गया है ना, सारी जो भी चीज़ें हैं उन सभी चीज़ों को एक पेज में लिख करके आप जहाँ पर आपकी स्टडी टेबल है या जहाँ पर आप पढ़ते हैं वहाँ पर इन सभी चीज़ों को आप पेस्ट कर लीजिए, ठीक है। मतलब एक मन के अंदर आग लगी होनी चाहिए टारगेट अपना कंप्लीट करने के लिए, बहुत ही है ना मन से पढ़िएगा, बहुत ही अच्छे तरीके से। अगर आप इन सभी चीज़ों को फॉलो कर लेंगे तो आपके बहुत ही अच्छे नंबर आएंगे, है ना, जो आपका टारगेट है 95%, ठीक है। आगे हम बात करेंगे डेली सब्जेक्ट वाइज टाइम। अगर हम बात करते हैं कि डेली सब्जेक्ट वाइज टाइम क्या रहेगा, यानी किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है, तो देखिए एक साथ आप टाइम मत मैनेज करिए। पहले दिन आप एक घंटा पढ़िए, है ना, धीरे धीरे करके अपनी टाइमिंग बढ़ाइएगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि एक ही दिन में 7 से 8 घंटे पढ़ लिए, है ना, तो आप नहीं पढ़ पाओगे। तो आपको क्या करना, धीरे धीरे आज 1 घंटा, कल 2, फिर 3, फिर 4, फिर 5, फिर 6, है ना, ऐसे 6 से 7, साढ़े सात घंटे आपको रेगुलर सेल्फ स्टडी करना है। और हर चैप्टर का, हर सब्जेक्ट का रिवीजन आपको रेगुलर करना है। ऐसा नहीं कि आज हमने मैथ पढ़ी, 2 दिन से मैथ ही पढ़ रहे हैं या फिर 2 दिन से हम केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, तो सभी सब्जेक्ट को साथ में लेके चलना है, किसी भी सब्जेक्ट को आगे पीछे नहीं रखना है। तो डेली चैप्टर वाइज टाइम की बात करते हैं बच्चों, अगर हम मैथ या फिर बायोलॉजी की अगर बात करते हैं तो आप 1 से 1.5 घंटे स्टार्टिंग, यानी जब से आप बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर रेगुलर आप 1 से 1.5 घंटा मैथ को देंगे, सेल्फ की बात कर रहे हैं, सेल्फ स्टडी टाइम ये है, है ना, ऐसा नहीं कि स्कूल और कोचिंग का वो अलग है, ये सेल्फ स्टडी। अगर रेगुलर आप 1 से 1.5 घंटा, और अगर ज़्यादा आप कमज़ोर हैं तो 2 घंटे अगर टाइम देना चाहते हैं तो 2 घंटे, या फिर आप 1 घंटा, है ना, तो 1 से 1.5 घंटा अगर आप टाइम मैथ या बायोलॉजी में देते पूरा साल, तो 100% आपकी मैथ बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। वैसे ही हम फिजिक्स की बच्चों बात कर लेते हैं तो फिजिक्स में भी आपको 1 से 1.5 घंटा टाइम रेगुलर देना है। केमिस्ट्री की बात करते हैं तो केमिस्ट्री में 1 से 1.5 घंटे का टाइम रेगुलर देना है। और इंग्लिश हिंदी की बात करते हैं तो बच्चों इनमें आपको रेगुलर 1-1 घंटे टाइम देना है। तो यही लगभग ये सात से साढ़े सात घंटे आपको क्या करना है, रेगुलर प्रैक्टिस करना है। देखो रेगुलर प्रैक्टिस तो आपको रेगुलर करनी होगी। जब आप रेगुलर हर सारे सब्जेक्ट की प्रैक्टिस करेंगे तभी जा करके आप सभी सब्जेक्ट में अपनी पकड़ बना पाएंगे, ठीक है। तो रेगुलर प्रैक्टिस करिएगा, इन टिप्स को फॉलो करिएगा, आप 100% आपका जो टारगेट है Board Exam 2025 में 95% वो आपका जरूर होगा, जरूर आप 95% लाएंगे, ठीक है। Best of luck for your board exam 2025। Thank you.